नमस्कार, हम पढ़ेंगे यूक्लिड की ज्यामिति का परिचय, Introduction to Euclid's geometry. आपने यह पाठ पढ़ा हुआ है, इसलिए हम इस पाठ के कुछ प्रश्नों को देखेंगे। यह प्रश्न एनसीईआरटी पाठ्यपुस्तक से लिए गए हैं। पहला प्रश्न, इन कथनों में से सत्य और असत्य कथनों को पहचानें और कारण दीजिए। पहला कथन है, एक बिंदु से होकर केवल एक ही रेखा खींची जा सकती है। यह कथन असत्य है, क्योंकि एक बिंदु से होकर हम असंख्य रेखाएँ खींच सकते हैं। दूसरा कथन, दो भिन्न बिंदुओं से होकर जाने वाली असंख्य रेखाएँ होती हैं। यह कथन भी असत्य है, क्योंकि हम अभिधारणा संख्या एक जानते हैं, जिसमें हमने यह पढ़ा था कि दो भिन्न बिंदुओं से केवल एक अद्वितीय रेखा खींची जा सकती है। तीसरा कथन है, एक सांत रेखा दोनों ओर अनिश्चित रूप से बढ़ाई जा सकती है। यह कथन सत्य है। हमने अभिधारणा संख्या दो पढ़ी थी, जिसमें हमने जाना था कि एक सांत रेखा दोनों ओर अनिश्चित रूप से बढ़ाई जा सकती है। चौथा कथन है, यदि दो वृत्त बराबर हैं तो उनकी त्रिज्याएँ बराबर होती हैं। यह कथन भी सत्य है। हम दो वृत्तों को बराबर तभी कहते हैं जब उनकी त्रिज्याएँ बराबर हों। और अभिधारणा संख्या तीन में हमने जाना था कि हम किसी भी बिंदु को केंद्र मानकर किसी भी त्रिज्या का वृत्त बना सकते हैं, तो हम बराबर त्रिज्याओं का वृत्त तो बना ही सकते हैं। दूसरा प्रश्न, सिद्ध कीजिए कि एक रेखाखंड का एक और केवल एक ही मध्य बिंदु होता है। यह रेखाखंड ए बी है। मान लीजिए सी रेखाखंड ए बी का मध्य बिंदु है। इससे हम कह सकते हैं कि ए सी और बी सी बराबर होंगे अथवा ए सी ए बी का आधा होगा। मान लीजिए डी एक अन्य बिंदु है और यह भी ए बी का मध्य बिंदु है। इससे हम कह सकते हैं कि ए डी और बी डी बराबर होंगे अथवा ए डी ए बी का आधा होगा। समीकरण एक और समीकरण दो से हम यह कह सकते हैं कि ए सी और ए डी बराबर होंगे अथवा क्योंकि सी और डी एक ही रेखाखंड पर हैं और ए की एक ही दिशा में है, इससे हम ये भी कह सकते हैं कि सी और डी बराबर होंगे अथवा सी और डी समपाती हैं, मतलब वे एक ही बिंदु हैं। अतः एक रेखाखंड का एक ही मध्य बिंदु होता है।
तीसरा प्रश्न, यूक्लिड की अभिग्रहितों में अभिग्रहित पाँच को एक सर्वव्यापी सत्य क्यों माना जाता है? अभिग्रहित पाँच का कथन है, पूर्ण अपने भाग से बड़ा होता है। यह एक अभिग्रहित है, अर्थात यूक्लिड ने इसे बिना सिद्ध किए सत्य कथन माना है। इसे हम व्यावहारिक दृष्टि से भी देखें तो हम देख सकते हैं कि पूर्ण का चाहे कोई भी भाग हो, वह आया तो पूर्ण से ही होगा, अतः इसका प्रमाण देने की आवश्यकता नहीं है। अंततः यह कथन स्पष्टतः सर्वव्यापी सत्य है कि पूर्ण अपने भाग से बड़ा होता है। चौथा प्रश्न, क्या यूक्लिड की पांचवी अभिधारणा से समांतर रेखाओं के अस्तित्व का औचित्य निर्धारित होता है? यदि ए और बी दो रेखाओं को तीसरी रेखा सी काटती है, जैसा कि इस चित्र में दर्शाया गया है, यह ए रेखा है और यह बी रेखा है और सी रेखा इन दोनों रेखाओं को काट रही है और सी की एक ओर बने अंतःकोणों का योग 180 डिग्री अथवा दो समकोणों के बराबर हो। जैसा कि इस चित्र में हम देख सकते हैं, ये सी रेखा की एक ओर के दो अंतःकोण हैं, अल्फा और बीटा। इनका योग 135.5 डिग्री और 44.5 डिग्री का योग 180 डिग्री है। तो ए और बी रेखा सी की एक ओर नहीं मिलेंगे। यह हम अभिगृहीत संख्या पाँच से बोल सकते हैं कि इन दो कोणों का योग 180 डिग्री है, 180 डिग्री से कम नहीं है, तो इसलिए ये सी की इस ओर नहीं मिलेंगे। जब एक ओर के अंतःकोणों का योग 180 डिग्री है तो दूसरी ओर के अंतःकोणों का योग भी 180 डिग्री ही होगा। हम इसे देख भी सकते हैं, गामा चवालीस दशमलव पाँच डिग्री है और डेल्टा 135.5 डिग्री है और इनका योग भी 180 डिग्री ही है। और पांचवी अभिधारणा से हम दोबारा यही कह सकते हैं कि ये दोनों रेखाएँ सी की दूसरी ओर भी नहीं मिलेंगी, अतः रेखाएँ ए और बी कभी भी नहीं मिलेंगी, वे समांतर होंगी। पुनरावृत्ति। आज हमने एनसीईआरटी पाठ्यपुस्तक के कुछ प्रश्नों को देखा और यूक्लिड की अभिधारणाओं का उपयोग करते हुए उनका हल किया। आइए कुछ नए शब्दों को जानते हैं। एक्सियम, अभिग्रहीत। It is a well known axiom that practice makes one perfect. दूसरा, क्यूरियोसिटी, जिज्ञासा। Nachiket is a prime example of curiosity that a student has. तीसरा, डिस्कवरी, खोज। Mathematics is the basis of many discoveries.
धन्यवाद।